Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you all are doing well. So guys, video में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। गाइज आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है बिकॉज आज के इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे हम how to attempt UGC NET paper. जिन बच्चों का फर्स्ट अटेम्प्ट है या ज-, या जो बच्चे पहले भी एग्जाम अटेम्प्ट कर चुके हैं, इन सभी के लिए जो क्लास है बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मैं आज की इस क्लास में आपको रियल यूजर इंटरफेस के साथ, क्योंकि आपका जो एग्जाम है वो ऑनलाइन होने वाला है, तो ऐसे में जो आपका रियल यूजर इंटरफेस होगा एग्जाम में, जिस तरीके से आपको क्वेश्चन पेपर डिलीवर किया जाएगा और किस तरीके से आप उसको अटेम्प्ट करेंगे, मैं आपको कंप्लीट यहाँ पर जो है बताने वाला हूँ, एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सो गाइस मेक श्योर आप इस वीडियो लेक्चर को एंड तक देखें ताकि आपको हर चीज समझ में आ जाए, क्लियर हो जाए। As you all know, my name is Mohammad Azam and I have worked as an assistant professor in GGS IP University Delhi for more than 3 years. तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और समझते हैं किस तरीके से आप पेपर को अटेंड कर सकते हैं। तो गाइस जैसे ही आप अपने डेस्क पे जाओगे जहां पे आपका एग्जाम सेंटर है, जो, जो सीट आपको अलॉट की, की गई है, जो सिस्टम आपको अलॉट किया गया है, जैसे आप उस सिस्टम पे बैठोगे सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको ये जो विंडो है आपको दिखेगी आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। अब इस विंडो को जैसे आप देखेंगे तो सबसे पहले आपको चेक करना है अपनी फोटो। ये जो फोटो है ये ऑलरेडी वहां पे आपको दिख जाएगी, आपको अपलोड नहीं करनी है, ऑलरेडी जो फोटो है ये अपलोडेड होगी वहां पर, आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ चेक करना है कि क्या ये आपकी फोटो है। इसके अलावा चेक करना है आपको अपना नेम, जो कि यहाँ पर कैंडिडेट का नेम मेंशन होता है। उसके बाद चेक करना है सब्जेक्ट का नेम, क्या आपका सब्जेक्ट जो है क्या वो सही है। अगर ये तीनों चीजें ठीक हैं तो इसका मतलब ये कि आपका पेपर जो है उसमें कोई गड़बड़ नहीं होगी, आप एकदम आसानी से पेपर को जो है आगे कंटिन्यू कर सकते हो। अगर यहाँ पर कुछ भी गड़बड़ है, सपोज करो आपकी फोटो सही नहीं है, आपकी फोटो नहीं है, फिर आपके नेम में मिस्टेक है, या फिर आपका क्वेश्चन पेपर जो है सब्जेक्ट नेम अलग है, तो ऐसे में फटाफट से आपको एक काम करना है, दैट इज इन्फॉर्म करना है। किसको इन्फॉर्म करना है? वहाँ के जो इन्विजिलेटर हैं, जो भी वहाँ पर इंस्ट्रक्टर हैं, जो इन्विजिलेटर हैं, उनको इन्फॉर्म करना है कि भाई यहाँ पे गड़बड़ है और आप हमारी हेल्प कीजिए कि क्या यहाँ पर दिक्कत हो रखी है। इसके अलावा यहाँ पर सिस्टम नेम जो है आपको अलाउड होगा, यहाँ पर एक कोड लिखा होगा कि कौन सा नंबर जो है आपको अलाउ, अ, यहाँ पर अलॉट किया गया है, और वही सेम कोड आपके एडमिट कार्ड के ऊपर लिख दिया जाएगा। एडमिट कार्ड के ऊपर कोने पे यहाँ पर जब एडमिट कार्ड आप देंगे, जैसे आप एंटर करते हो एग्जामिनेशन हॉल में, वहां पर कोने में बड़ा बड़ा लिख जा, लिख दिया जाएगा, दैट इज 35 नंबर या 36 नंबर, जो भी आपका सिस्टम नंबर है उस पर मेंशन हो जाएगा। तो आपको ये भी चेक करना है कि जो आपके एडमिट कार्ड पे लिखा गया है क्या वही सिस्टम पे बैठे हो आप या फिर दूसरे सिस्टम पे बैठ गए हो गलती से। तो आपको इन चीज़ों को चेक करना है जाते ही। आई थिंक ये तो बेसिक सी चीज़ें आप सभी को पता होंगी।
इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको यूजर नेम डालना है, इस जगह पे यूजर नेम डालेंगे और डालेंगे पासवर्ड। पासवर्ड होता है आपकी डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पे यूजर नेम या तो आपका एप्लीकेशन नंबर डलवाया जाएगा या फिर डलवाया जाएगा रोल नंबर, इन दोनों में से कोई एक चीज डलवाई जाएगी। इसके लिए आपको इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे, आपको उनको फॉलो करना होगा। इंस्ट्रक्शन आपको देंगे वहाँ के जो इन्विजिलेटर हैं, जो वहाँ पर होंगे दो चार लोग, वो आपको इंस्ट्रक्शन देंगे कि यहाँ पे क्या फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। लॉगिन जैसे ही आप लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अच्छा जाते ही काम मत कर देना कि जाते ही आपने जा, जाते ही यूजर नेम पासवर्ड डाल के लॉगिन करने स्टार्ट कर दिया, नहीं। सपोज करो अगर आपका एग्जाम 9 से 12 वाली शिफ्ट का है मॉर्निंग का, तो ऐसे में आठ बज के पचास मिनट के बाद ही यहाँ पे लॉगिन होगा, उससे पहले लॉगिन ही नहीं होगा आपका। और अगर शाम का एग्जाम है 3 से 6 वाला, तो ऐसे में ये जो लॉगिन है वो हो जाएगा दो बज के पचास मिनट पे, मतलब 10 मिनट पहले यहाँ पर लॉगिन होता है। उससे पहले आप लॉगिन करने का ट्राई करोगे तो लॉगिन नहीं होगा। एक बार आपने लॉगिन कर लिया, आगे कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से विंडो ओपन होकर आएगी, जहां पे आपको अब चूज करनी है अपनी लैंग्वेज कि आप किस लैंग्वेज में एग्जाम देना चाहते हो। यहाँ पे अगर आप इंग्लिश को कंटिन्यू करोगे तो पूरा पेपर आपका इंग्लिश में ही दिखेगा, आपको सभी क्वेश्चन इंग्लिश में आएंगे। और यहाँ पे ड्रॉप डाउन करके, यहाँ पे ड्रॉप डाउन का बटन है, इसको चे-, आप चेंज करके हिंदी भी कर सकते हो। तो जो पूरा क्वेश्चन पेपर है, जो कंप्लीट 50 क्वेश्चन हैं आपके PAPER 1 के, वो कंप्लीट जो है आपको हिंदी में दिखने वाले हैं। तो यहाँ पे आप पहले ही इसको चूज कर लो कि आप कौन सी लैंग्वेज में अपना पेपर देना चाहते हो। एक बार आपने ये सिलेक्ट कर लिया, सपोज करो आपने इंग्लिश सिलेक्ट कर लिया, तो गाइज ऐसे में <clears throat> इंग्लिश सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है कि आप क्वेश्चन को चेंज कर सको। सपोज करो आपने इंग्लिश में सिलेक्ट कर लिया और सपोज करो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ पे जाकर के आप उस क्वेश्चन को हिंदी में देखना चाहते हो, तो वहां पे भी आपको ऑप्शन रहता है। जैसे सपोज करो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ है, तो यहाँ पे ऊपर ऑप्शन रहेगा, आप उसको एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए चेंज करके उसकी लैंग्वेज देख सकते हो कि इसको हिंदी में क्या मीनिंग होगी इसकी। तो आप उसको हिंदी में भी देख सकते हो, बट वो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पे ही होगा, आपको पूरे पेपर में नहीं मौका मिलेगा। आई मीन आप चाहो तो हर एक क्वेश्चन को देख सकते हो, बट ऐसे में टाइम वेस्ट करना ही होगा। तो आप पहले ही चेक कर लो कि आपको कौन सी लैंग्वेज में देना है पेपर। इसके बाद यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस लिखी होंगी, आपको इंस्ट्रक्शन में देखना है। यहाँ पर 5 तरह के आपके जो होते हैं क्वेश्चन, उनको मार्क कर सकते हो। पहला होता है you have not visited question. यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर अगर कंप्लीट ब्लैंक है क्वेश्चन, तो यहाँ पर इसका मतलब ये हुआ कि आपने उसको क्वेश्चन पर विजिट नहीं किया है। अगर क्वेश्चन नंबर रेड में शो हो रहा है, इसका मतलब आपने क्वेश्चन का आंसर नहीं किया है, विजिट कर लिया बट आंसर नहीं किया। और अगर ग्रीन बटन शो हो रहा है क्वेश्चन के ऊपर, तो इसका मतलब है कि आपने उस क्वेश्चन का आंसर कर दिया है। और अगर ये वाला कलर, दैट इज बैंगनी कलर, मैजेंटा कलर अगर शो हो रहा है, तो इसका मतलब है कि आपने मार्क फॉर रिव्यू लगाया है। और अगर आपने ये लगा दिया और उसका बाद में आंसर नहीं किया, तो ये आपके इवेल्युएशन नहीं की जाएगी इस क्वेश्चन की और उसको मार्क्स आपको नहीं दिए जाएंगे। तो गाइस इससे थोड़ा बच के रहना, ये काम ना ही करो तो बेटर है, बिकॉज एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, नेगेटिव मार्किंग तो होनी नहीं है, तो ऐसे में आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, इसको इस वाले पे ना जाएं, ज़्यादा बेटर रहेगा। फिफ्थ वाला कर सकते हो क्योंकि ये आपका इवेल्युएशन के लिए होता है, मतलब इसका इवेल्युएशन किया जाएगा। तो अगर मेजेंटा पे ग्रीन बटन अगर आ रही है तो इसका मतलब इस क्वेश्चन का इवेल्युएशन किया जाएगा। तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि या तो आप ग्रीन पे रहना या फिर आप इस पे रहना। मैं आपको दिखा देता हूँ किस किस पे रहना है आपको। या तो आपको रहना है ग्रीन पे या तो रहना मेजेंटा वाले ग्रीन बटन पे, ठीक है, इस वाले पे। तो इसमें दोनों ही में आपका जो क्वेश्चन है उसको इवेल्युएट किया जाएगा और आपको उसके मार्क्स दिए जाएंगे। अब ये बटन जो है कहाँ पे शो होते हैं, किस तरीके से शो होते हैं, मैं इसके बारे में आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना हो। ओके सो गाइज, यहाँ पे आपको सिंपली इंस्ट्रक्शन दे रखी है कि भाई किस तरीके से आपको नेविगेट करना है। अब यहाँ पर नेविगेशन का मतलब ये हुआ कि जब आप पेपर, आप क्वेश्चन जैसे अटेम्प्ट कर लोगे उसको सेव एंड नेक्स्ट करना होता है, सेव एंड नेक्स्ट ये आपको करना होता है। मैं आपको दिखाऊंगा करके आगे कैसे करना होता है। तो ये लिखा हुआ है कि आप किस तरीके से नेविगेट कर सकते हो। अच्छा, इसको पढ़ करके समझाने से अच्छा है कि मैं आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पे लेके चलता हूँ और वहीं पे दिखाता हूँ किस तरीके से आप क्वेश्चन को करेंगे। तो ये होगा आपका यूजर इंटरफेस जो कि आपकी स्क्रीन पे अभी विजिबल है गाइज। यहाँ पे आपके इस तरीके से क्वेश्चन जो है उनकी लिस्ट बनी होगी। यहाँ पर कंप्लीट जो आप क्वेश्चन की लिस्ट देख सकते हो। यहाँ पर टोटल 50 क्वेश्चंस की लिस्ट बनी होगी PAPER 1 के लिए, और पेपर 2 के लिए कंप्लीट 100 क्वेश्चंस की लिस्ट बनी होगी। और यहाँ पे लिखा होगा कि आपका PAPER 1 है या पेपर 2 है। यहाँ पर रिमेनिंग टाइम आपको दिया होता है कि कितना टाइम बचा है, इसलिए वॉच लेके मत जाना, वॉच जो होती है बाहर रखवा लेते हैं, तो वॉच लेके मत जाना। यहाँ पर टाइमिंग जो है आपको दिख जाएगी, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि आपको बार बार पूछना पड़ेगा अपने एग्जामिनर से, तो ऐसा नहीं है। जो इन्विजिलेटर है उनसे पूछने की जरूरत नहीं है आपको। यहाँ पर रिमेनिंग टाइम शो होता रहेगा। और PAPER 1 होगा तो यहाँ पे PAPER 1 दिख जाएगा, अगर पेपर 2 अटेम्प्ट कर रहे हो तो पेपर 2 यहाँ पे लिख करके आ जाएगा। नाउ गाइस, अगर हम बात करें क्वेश्चन की, जैसे कि मैं यहाँ पे बता रहा था कि यहाँ पर ये जो है 5 ऑप्शंस होते हैं एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के। तो सपोज करो क्वेश्चन नंबर 1 है यहाँ पर, तो अगर ये रेड कलर में आ रहा है इसका मतलब मैंने क्वेश्चन को पढ़ लिया है, स्क्रीन पे मैं इस क्वेश्चन को पढ़ चुका हूँ, लेकिन मैंने इसका आंसर नहीं किया अभी तक, तो इसका मतलब है कि वो रेड में शो करेगा। जैसे यहाँ पे रेड में शो कर रहा है क्वेश्चन नंबर 1, तो इसका मतलब मैंने आंसर नहीं किया है। और जैसे ही मैंने इसके आंसर पे क्लिक कर दूंगा, जैसे ऑप्शन नंबर 4 है, तो ये जो आपका ड्रॉप डाउन बटन है यहाँ पर, इसको जब आप ड्रॉप डाउन करेंगे नीचे तो यहाँ पर option number A B C लिखा होगा। उसको मैं सपोज करो ऑप्शन नंबर 4 पे क्लिक करके, यहाँ पर क्लिक ऑप्शन होगा, यहाँ पर क्लिक करके आप सेव एंड नेक्स्ट कर दोगे तो ये जो रेड बटन है वो ग्रीन हो जाएगी। क्या हो जाएगी? ग्रीन हो जाएगी। इसका मतलब आपने आंसर कर दिया है, ठीक है। तो इन बातों का आपको ध्यान में रखना है और यहाँ पर ट्राई करना कि सभी ग्रीन करके ही आओ। क्यों? क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, है ना। नेगेटिव मार्किंग होती तब तो लगता है कि ठीक है गलत आंसर नहीं होना चाहिए, बट नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो ऐसे में सारे ग्रीन करके आना, एक भी क्वेश्चन मत छोड़ना, 50 आउट ऑफ 50 अटेम्प्ट कर लेना।
ताकि तुक्का भी मान लो अगर भाई सही बैठा तो उसके नंबर आपको मिल जाए। तो आई होप आप लोगों को अभी समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट रहता है, कुछ पूछना है आपको, कोई भी इंक्वायरी करनी है तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई करके आपकी हेल्प कर दूंगा, बता दूंगा कि आप फर्दर किस तरीके से इसको कर सकते हो। आई होप चीजें आपको समझ में आ रही हैं। यस और नो कमेंट करके जरूर बताना कि चीजें समझ में आई हैं। अगर हेल्पफुल रही है वीडियो तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना सभी फ्रेंड्स के साथ।
So guys, how to qualify UGC NET in first attempt? In order to score good marks, you need to do target based study. अब गाइस टारगेट बेस्ड स्टडी से क्या मतलब है हमारा? जो भी आपके टॉपिक मेंशन है आपके ऑफिशियल सिलेबस में, उन हर एक टॉपिक को हमें बहुत अच्छे से कवर करना है, डिटेल में कवर करना है और उन सभी टॉपिक्स पे हमें MCQs की प्रैक्टिस करनी है और साथ ही प्रीवियस ईयर के पेपर्स भी हमें सॉल्व करने हैं उन सभी टॉपिक्स के ऊपर। तो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर कंप्लीट बंडल बनाया है जिसमें हमने Unit wise हर एक टॉपिक को कवर किया है, हमने हर एक टॉपिक का एक्सप्लेनेशन गिवन है इसमें, प्लस Unit wise इंपॉर्टेंट MCQs हैं प्रैक्टिस के लिए, प्लस प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं with solution. So this is complete bundle for paper 1। अगर आप PAPER 1 के नोट्स को कवर करेंगे प्लस वीडियो लेक्चर्स को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आप PAPER 1 में बहुत बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। एंड गाइज इन PAPER 1 के अलावा मेरे पास कॉमर्स के नोट्स अवेलेबल है फॉर PAPER 2। आप कॉमर्स के नोट्स भी अवेल कर सकते हैं मुझसे। तो अभी फिलहाल के लिए PAPER 1 एंड कॉमर्स अवेलेबल है। गाइज इन नोट्स के रिगार्डिंग आप मुझे इस गिवन नंबर पे व्हाट्सएप करेंगे तो मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स और साथ ही डेमो नोट्स, नोट्स जो हैं वो शेयर कर दूंगा। कॉल प्रेफरेबल नहीं है बिकॉज मुझे कॉलेज में भी लेक्चर लेने होते हैं तो कई बार मुझे टाइम नहीं मिल पाता है कॉल पिक करने का। अगर आप मुझे व्हाट्सएप करेंगे तो डेफिनेटली मैं आपको यहाँ पर रिप्लाई करके आपको कंप्लीट डिटेल्स और साथ ही डेमो नोट्स भी शेयर कर दूंगा। सो गाइज इन नोट्स को बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है, काफ़ी टाइम लगा है, इनको काफ़ी डिटेल में काफ़ी, अ, रिसर्च करके बनाया गया है। सो इन नोट्स के कुछ चार्जेस हैं, इन नोट्स को अगर आप, अ, लेना चाहते हैं तो इस चार्जेस पे करके आप इन नोट्स को ले सकते हैं guys. And, uh, notes are available in hard copy format. And guys ये जो नोट्स हैं वो बुक्स के जैसे नहीं है, जैसे बुक्स होती हैं बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होती हैं। कई बार क्या होता है कि वो टॉपिक भी गिवन होती हैं बुक्स में जो कभी नहीं पूछे जाते हैं और वो टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है वो उस तरीके से गिवन नहीं होते हैं। तो इस तरीके से जो बुक्स होती हैं उस तरीके के नोट्स नहीं हैं, कंप्लीटली एग्जाम ओरिएंटेड नोट्स हैं, highly exam target based notes हैं। तो इन नोट्स के रिगार्डिंग आप मुझसे इस गिवन नंबर पे क्वेरी कर सकते हैं, मैं यहाँ पे आपको बता के आपकी हेल्प कर दूंगा। And guys, thank you for watching this video. Share this video with all UGC NET aspirants and subscribe for UGC updates and assistant professor job updates. Guys, कोई डाउट रहता है, कोई कमेंट होता है, आई मीन कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करेंगे तो मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई करके आपकी हेल्प कर दूंगा। एंड गाइस ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना अपने सभी फ्रेंड्स के साथ जो भी UGC NET या सेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा रिकमेंड करो इस चैनल को ताकि हमारी ग्रोथ हो और हमें मोटिवेशन मिले आप लोगों के लिए वीडियो लेक्चर्स कंटेंट क्रिएट करने में। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.